कचौरी खाना तो हर किसी को पसंद होता है, लेकिन कुछ लोगों की शिकायत होती है कि उनकी कचौरी जब वो बनाते हैं तो फूलती नहीं है और खस्ता नहीं बनती। तो आज मैं आपको सारे टिप्स एंड ट्रिक्स बताऊंगी जिससे कचौरी एकदम फूली फूली और खस्ता बनेंगी। कचौरी बनाने के लिए मैंने यहाँ एक बड़े बोल में एक कप गेहूं का आटा लिया है। आप चाहें तो मैदा इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन मैं हेल्थ पॉइंट ऑफ व्यू से इन्हें बना रही हूँ गेहूँ के आटे से। अब जो कचौरी है उनमें अच्छा खस्ता कुरकुरापन लाने के लिए आप इसमें डाल दें थ्री टेबल स्पून सूजी। अगर आप मैदा से इन्हें बना रहे हैं तो सूजी डालने की ज़रूरत नहीं है। आधा चम्मच इसमें आप डाल दें नमक, आधा चम्मच आप इसमें डालेंगे अजवाइन। अजवाइन ज़रूर डालिएगा। इसमें आप आधा चम्मच साबुत सौंफ डालें, इसका जो कचौरी होती है उनमें बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। अब दो चम्मच कसूरी मेथी को हाथों से ऐसे क्रश करते हुए डालना है। हम ये कचौरी गेहूं के आटे से बना रहे हैं, फिर भी आप देखेंगे कचौरी बहुत ही खस्ता और बहुत ही स्वादिष्ट बनेंगी। तो सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर देना है और अब आपको इसमें ऑयल डालना है। तो यहाँ पर हम इसमें डाल रहे हैं तीन चम्मच ऑयल। आप ऑयल की जगह घी का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। अब आप इसे बहुत ही अच्छे तरीके से मिक्स करेंगे। जब आप घर पर इस तरह गेहूं के आटे और आलू की ये कचौरी तैयार करेंगे ना, तो आप मार्केट की कचौरी खाना भूल ही जाएंगे। ये बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट बनती हैं। अब आप इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी डालें और डो लगाकर तैयार करें। देखिए, जो कचौरी के लिए हम डो लगाते हैं ना, वो समोसे का जो डो होता है उसकी तरह नहीं होना चाहिए, उससे थोड़ा सा सॉफ्ट होना चाहिए। तो यहाँ पर देखिए हमने जो डो है उसे लगाकर तैयार कर लिया है। बहुत ज़्यादा मतलब सॉफ्ट भी नहीं है और बहुत ज़्यादा ये हार्ड भी नहीं है। और अभी जब सूजी फूलेगी, इसे रेस्ट पर रखेंगे तो ये एकदम परफेक्ट हो जाएगा। तो इसे ढककर दस मिनट के लिए रेस्ट पर रखें। तो यहाँ पर देखिए अब ये मैंने लिए हैं चार आलू, जिन्हें उबाल कर छील कर मैश कर लिया है। और जब आप कचौरी के लिए स्टफिंग तैयार कर रहे हैं तो आलू उस समय एकदम ठंडे होने चाहिए, गर्म आलू ना हो, इस बात का ध्यान रखिएगा। इसमें मैंने एक प्याज को बारीक कट करके डाल दिया है, दो हरी मिर्च को इसमें बारीक कट करके डाला है। साथ ही हम डाल देंगे बारीक कटा हुआ हरा धनिया। हरा धनिया ज़रूर डालिएगा, इससे बहुत अच्छा टेस्ट आएगा इसमें। इसमें डाल दें आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच इसमें नमक डालें, आधा चम्मच डाल दें दरदरा पिसा हुआ सौंफ पाउडर और दो पिंच इसमें डाल दें हींग। हींग और सौंफ पाउडर बिल्कुल स्किप नहीं करना है, क्योंकि aloo ki kachori में इनका बहुत बढ़िया टेस्ट आता है। एक चौथाई चम्मच डाल दिया है गरम मसाला और इसमें डाल दें आप आधा चम्मच आमचूर पाउडर। बस बहुत अच्छे से आपको सभी चीज़ों को मिक्स करना है और आलूओं को इस तरीके से मैश करते हुए इसकी एक स्टफिंग तैयार कर लेनी है। तो ये देखिए हमारा आलू का बहुत ही बढ़िया सा ये मसाला तैयार हो चुका है। अब जो डो मैंने लगा कर रखा हुआ था उसे रखे हुए भी दस मिनट हो चुके हैं। तो यहाँ पर ये जो डो है अच्छी तरीके से सेट हो गया है। तो एक बार फिर से एक डेढ़ मिनट के लिए इसे गूंद लेना है और बस इससे अब आपको लोइयाँ तोड़नी है।
तो जिस तरह आप पूरी के लिए लोइयाँ बनाते हैं ना, उससे थोड़ी सी बड़ी रखेंगे ये जो लोइयाँ इन्हें। तो पहले डो को इस तरह आधा करके लंबाई में बढ़ाया है और इस तरीके से मैं ये लोई तोड़ लेती हूँ।
तो यहाँ पर सारे डो से ये मैंने लोइयाँ तोड़ ली हैं। अब आप एक एक लोई हाथ में उठाते जाएंगे और इसकी एकदम गोल गोल इस तरह से लोई बनाते जाएंगे।
कुछ लोगों को लगता है कि मार्केट जैसी बढ़िया कचौरी घर पर नहीं बन पाती हैं, तो वो हमेशा मार्केट से ही लाकर कचौरी खाते हैं, लेकिन ऐसी बात नहीं है। घर पर आप इन्हें बहुत आसानी से बना सकते हैं और मार्केट से भी बढ़िया बनती हैं ये। अब यहाँ मैंने एक लोई ली है, इसके ऊपर हल्का सा ऑयल लगाकर इसे ऐसे बेला है। और अब आपको जो आपने स्टफिंग तैयार की है ना आलू की, वो इसके अंदर रखनी है। तो यहाँ पर एक चम्मच भर के ये मसाला मैंने इसके अंदर रख दिया है और अब हम इसे पैक करेंगे। देखिए वैसे तो हमने इसे आटे से बनाया है, ये बिल्कुल नहीं खुलेगी, लेकिन फिर भी अगर आपको थोड़ा डर है कि ये कहीं खुल ना जाए तो आप किनारों से ऐसे थोड़ा पानी लगा लें और बस इसे ऐसे पैक करें। अब ये कढ़ाई में बिल्कुल नहीं खुलेगी। तो अच्छी तरह इसे पैक करने के बाद अब आप इसे बेलेंगे नहीं, इसे पहले बीच में से ऐसे दबाना है और फिर देखिए अंगूठे बीच में रखते हुए, उंगलियां नीचे की तरफ रखते हुए ऐसे ऐसे बढ़ाएंगे। तो यहाँ पर आप ध्यान दें कि बीच में इसमें आप देख सकते हैं कटोरी की तरह एक गड्ढा सा है। तो इसी तरह आपको ये कचौरियाँ तैयार करनी है, इन्हें बेलना नहीं है। जब आप कचौरी फ्राई करें तो तेल हल्का गर्म होना चाहिए और गैस का फ्लेम आपको लो रखना है। और ध्यान रखें कि आपको एक साथ कई सारी कचौरियाँ कढ़ाई में डालनी है।
आपकी जो कढ़ाई है वो कचौरियों से भरी होनी चाहिए। इससे क्या होता है, कचौरियों पर एक दूसरे का दबाव पड़ता है और इस दबाव से ये एकदम गुब्बारे की तरह फूल जाती हैं। तो ध्यान रखें जब आपको कचौरी तैयार करनी है तो उन्हें बेलना नहीं है, बस हाथों से एक कटोरी नुमा शेप देना है और उसके बाद हल्के गर्म तेल में इन्हें डालकर अपने आप सिकने दें, इन्हें छेड़ना नहीं है। लगभग तीन चार मिनट के लिए इन्हें ऐसे ही सिकने दें।
अब लगभग चार मिनट बाद मैंने इन्हें पलट दिया है और आप देख सकते हैं कचौरियाँ एकदम फूल रही हैं, बहुत ही बढ़िया गुब्बारे जैसी फूली फूली कचौरी तैयार हो रही हैं। तो अब जब कचौरियों का कलर इस तरीके से लाइट गोल्डन ब्राउन हो जाए तब आप गैस का फ्लेम लो से थोड़ा सा बढ़ा दें, लेकिन मीडियम से कम रखें और अब इन्हें अलट पलट कर डार्क गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करें। ये देखिए सारी कचौरी एकदम से गुब्बारे की तरह फूली फूली तैयार हुई हैं। तो आप भी ये टिप्स एंड ट्रिक्स ध्यान रखेंगे तो आपकी कचौरियाँ भी ऐसे फूली फूली बनेंगी। तो यहाँ पर अलट पलट कर इन्हें फ्राई कर लेना है। तो यहाँ पर जो कचौरियाँ फ्राई होती जाएं, जिनका कलर डार्क गोल्डन ब्राउन होता जाए, एकदम खस्ता लगे, उन्हें आप निकाल लें और बाकी की कचौरियों को अभी थोड़ी देर और फ्राई होने दें। तो यहाँ पर मैं इसी तरीके से सारी कचौरियाँ फ्राई करके तैयार करूँगी। जो मैंने बातें आपको बताई हैं उन्हें आप ध्यान में रखकर ये कचौरियाँ बनाएंगे तो आपके घर भी आप इसी तरीके की गेहूं के आटे और आलू की बहुत ही बढ़िया फूली फूली खस्ता कचौरी बनाकर तैयार कर सकेंगे। तो अब आप इन कचौरियों को गर्मा गर्म सर्व करें। बनी है ना एकदम मार्केट जैसी कचौरी। तो आप भी इस रेसिपी को ट्राई करें और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं आपको ये aloo ki kachori की recipe कैसी लगी। वीडियो पसंद आई तो लाइक, कमेंट, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन को प्रेस और ऑल पर ज़रूर क्लिक करें।